मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में H D B H D F C bank stock को डिस्कस करेंगे और आई पर्सनली थिंक कि ये स्टॉक यहाँ से 2000 तक के लेवल्स इजीली हिट करते दिख सकता है और इसका कारण ये है कि इसकी सब्सिडी जिसमें लगभग 96 परसेंट स्टेक कंपनी ऑन करती करती है एच डी बी फाइनेंशियल, उसका आईपीओ आने वाला है। तो इसको लेकर के मुझे लगता है कि ये स्टॉक इस समय ट्रेंडिंग में होएगा और यहाँ से कंटिन्यूअस आउट परफॉर्म करते दिखेगा। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करें, यहाँ देखेंगे और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ हमने देखा था कि 2500 करोड़ का ओएफएस कंपनी ला रही है एचडीबी फाइनेंशियल का, लगभग 1210 के आसपास का। इस समय जो अनलिस्टेड शेयर है उसका प्राइस दिख रहा है और इसको लेकर के भी यहाँ पे एक बड़ी एडिटोरियल आप देखेंगे। HDFC bank is seeking valuation of around 87,000 crore के आसपास का, जहाँ book value four to five times के आसपास का है। 10 to 15 percent company offload करेगी लगभग 8700 करोड़ के आसपास का, और इसको लेकर के ये खबर दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ देखेंगे तो 303 करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है। रिसेंट की डिलीवरी तो बेटर है ही, ट्रेंड भी देखेंगे तो रिसेंट के बेटर दिख रहे हैं। अपडेट देखें तो वही जो है आ, अपने जो कंपनी की जो रेशियो को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे अगर मैं फीड में आपको दिखाऊं तो जो कंपनी के पास जमा है और जो कंपनी आगे लोन कर रही है उसके रेशियो को मेंटेन करने के लिए कुछ फंड ऑफलोड कंपनी करते दिख रही है, डिपॉजिट क्रेडिट रेशियो को मेंटेन करने के लिए। और यहाँ टेक्निकली भी देखें तो हमने आपको कहा था कि अगर ये 1680 को ब्रेकआउट करे तो प्रोबेबली ये स्टॉक 1790 से लेकर के 2000 तक का लेवल दिखेगा और कुछ ऐसा ही मुझे दिख रहा है। टेक्निकली जब तक 1700 के नीचे नहीं जाए ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और यहाँ से ये कंटिन्यू करते दिख सकता है।